प्रशासन पूरी तरह से एलाउट मोट पर नजर आया वही अमना नदी के तर्थ के किनारे नगर पालिका ने सुन्दर घाट बनाकर छट वरधारियों को छट पर्व का तौफा दिया यहाँ पर पहुंचे छट वरधारियों ने खुले मन से उत्तर प्रदेश सरकार और लोनी नगर पालिका की जमकर तारीफ करते हुए कहा है कि पहली बार इतने सुन्दर घाट पूजा करने के लिए प्रशासन दौरा उपलब्द कराए गए हैं वही घाटों का जायजा लेने के लिए हमारे केनियो समबादा था जैमीर वावी छट घाटों पर पहुंचे और उन्हें पूरी स्थिति का जायजा लिया देश भर में छट पर्व का त्योहार बड़ी धुंधाम से मनाये जाएगा जिसको लेकर हम पहुंचे हैं गाजबाद लोनी के जमना नदी के किनारे जहां मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि आप देख पाएंगे जो नदी का पानी है साप पानी इसको कहा जा सकता है हालकि छट पर्व की जो तैयारिया है नगरपालिका लोनी की तरफ से की गई है नगरपालिका ने हाँ पर बहुत अच्छी विवस्थाई की है अगर बात करे परसासन पूरी तरह से छट वरतिधारियों को सुरक्सा और सुविधा देने के जिस तरह से जो दावे किये गए ते कहीं न कहीं सफल न जा रहे हैं आप देख पाएंगे यहां पर घाट बनाया गया पूरी तरह से विवस्थित है उधर रसी बांदी गये ताकि कोई छट वरतिधारी यानि कि जो पूजा करने वाला है उससे आगे ना जा पाए और वो जो पूरी तरह से अलट है उपजिदाधिकारी लौनी ने भी यहां पर कई बार निरिक्षन किया है और जो नगर पाली का है उसको पूरी तरह से जो व्यवस्था है उसको करने की बात कही है वही मैं आपको बता दू कि आज साम को जब सूर्य देवता डूबेंगे यानि क डूबते हुए सूर्य को आज अर्ग दिया जाएगा साम को वहीं सुबह के समय की बात करें तो उगते हुए सूर्य को अर्ग देकर जो वरत धारी हैं अपना वरत खोलेंगे वही मैं आपको दिखा दू कि अभी भी यहाँ पर कुछ लोग हैं जो पूजा के लिए अपनी जो जगह है उसको साप कर रहे हैं जहां पर पूजा करेंगे उस विवस्ता को यहां पर बना रहे हैं आप देख पाएंगे कि तमाम लोग यहां पर लगे हुए हैं और अपनी अपनी जो जगह हैं जो पूजा की बात करें जहांपर साम को पूजा की जाएगी उसकी विवस्ता कर रहे हैं बड़ी संख्या में लोग यहां मौजूद है वहीं अगर घाट की बात करें तो सफाई पर विशेज ध्धान इस बार नगर पालिका ने दिया गया है लाइट की विवस्ता की गई हैं सोचाले भी यहां पर लगाए गए हैं तो कहा जा सकता है कि जो छट पर एक बड़ा मैत्पूर्ण पर होता है इस पर को लेकर लोनी पर सासन और गाजबाद पर सासन पूरी तरह अलट मोड पर है तमाम विवस्ताय यहां पर की गई हैं चाहे सुरक्सा की बात करें या फिर विवस्ताओं की बात करें सुरक्सा पूरी तरह चाक चौबन है पुलिस की जो विशेश डूटी यहां पर लगाए गई हैं सफाई के लिए नगर पालिका के तमाम कर्मचारियां लगे हुए हैं और तमाम जो जगे हैं यहाँ पर सफाई की जारे मैं आपको दिखाऊंगा आप देख पाएंगे कि जो कूडा था उसको हटाने के लिए नगर पालिका के करमचारियां मौजूद हैं और उस व्यवस्था को बना रहे साप सफाई अभी भी यहां पर चल रही है और जो सुरक्षा व्यवस्था के साथ साथ यहां पर जो वरत धारी है वो यहां पर साम को अर्ग देंगे और आप सु कमाम लोग मौजूद हैं